इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello friends, welcome back to my channel legalization sir. So friend, जैसा कि हम सीपीसी की लेक्चर देख रहे थे, ठीक है, जहाँ पे हमने कहाँ तक कवर कर लिया, सेक्शन टेन तक, जहाँ पे इसके पहले हमने दे, देखा था रेस जुडाइस देखा था, ठीक है। तो यहाँ पर क्या था, रेस जुडाइस का मतलब क्या है, विचाराधीन न्याय न्यायालय में, ठीक है। जैसे कि कोई केस है उसको क्या किया जा रहा है, ट्रायल किया जा रहा है, उसका जजमेंट नहीं आया है। अब यहाँ पे क्या बात किया जा रहा है कि पूर्व न्याय से संबंधित section 11 की हम बात कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे पूर्व न्याय का मतलब क्या होता है, res ज्युडिकाटा, अर्थात कोई ऐसा तथ्य है, ठीक है, जिसका क्या किया गया है, निर्णय दिया जा चुका है या फिर जिसकी सुनवाई हो चुकी है उसको दोबारा नहीं सुना जाएगा। अर्थात कहने का मतलब क्या है कि ए नाम का कोर्ट है, ठीक है ना, इसमें कोई मामला संस्थित किया गया है, ठीक है, किसी पक्ष का द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि उसका जजमेंट भी आ गया, ठीक है, कोई डिक्री दे दी, सब कुछ हो गया है इस यहाँ पर। तो उसी मामले को किसी अन्य कोर्ट में, ठीक है ना, या फिर जैसे बी नाम कोर्ट है उस कोर्ट में, या फिर इसी कोर्ट में उसी मामले को नहीं सुना जाएगा, ठीक है ना, उसका ट्रायल नहीं किया जाएगा। हाँ, यहाँ पे अपील की जा सकती है ऊपरी कोर्ट में, लेकिन उसी मामले को उसी विवाद विषय पर सुना नहीं जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे कुछ केस था, इम्पोर्टेंट केस है जिसका नाम आप याद रखें। डचेस ऑफ किंगस्टन 1776 का केस है, ठीक है। Dario Singh versus state of UP 1961 का केस है, और Satyadhyan Ghoshal versus Deorajin Devi AIR 1960 का केस था। इसको आप याद रखिए, नाम याद रखिए, ठीक है ना। और इन जो बात दिए गए हैं ऊपर, तो उसमें क्या किया गया था कि उपरोक्त बात अभिनिर्धारित किया गया था, यानी हेल्ड किया गया था कि जिस बात को सुना जा चुका है और उसका निर्णय दिया जा चुका है तो उस बात को उन्हीं तथ्यों और साक्ष्यों के आधार पर पुनः विचार नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पे कोई अदर फैक्ट आ गया है, ठीक है ना, निर्णय देने के बाद, या फिर कोई अन्य साक्ष्य मिल गया है ऐसा पक्षकारों को, तो वहाँ पर उसका विचारण किया जा सकता है, बट यहाँ पर उन्हीं तथ्यों और उन्हीं साक्ष्यों के आधार पर पुनर्विचारण नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इसको हम देख लेते हैं जो बी आर एक्ट में है, तो बी आर एक्ट में क्या कहता है उसको देख लेते हैं। तो पूर्व न्याय यानी कि कोई भी न्यायालय किसी ऐसे वाद या विवादक का विचारण नहीं करेगा, ठीक है, जिसमें प्रत्यक्षतः या इनडायरेक्ट, ठीक है ना, या सारतः विवाद विषय उसी हक के अधीन मुकदमा करने वाले, यानी कि जिस हक के अधीन पहले किया गया था केस, ठीक है ना, और उसका क्या होगा, निर्णय आ चुका है, तो उसी हक के अधीन मुकदमा करने वाले और उन्हीं पक्षकारों के बीच या फिर ऐसे पक्षकारों के बीच जिनसे व्युत्पन्न अधिकारों के अधीन वे या उनमें से कोई दावा करते हैं, यानी कि जो पहले थे, ठीक है ना, या फिर वो पक्षकार थे, उन पक्षकारों के द्वारा या फिर उन्हीं पक्षकारों के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, ठीक है ना, कौन उत्तराधिकारी हैं, ठीक है, या फिर जो क्या बोलते हैं उनको प्रतिनिधि हैं, उनके द्वारा कोई बात दायर किया जाता है ना, तो उसको नहीं सुना जाएगा, ठीक है, उसका विचारण नहीं किया जाएगा किसी न्यायालय के द्वारा। तो यहाँ पर आगे देख लेते हैं कि किसी पूर्ववर्ती वाद में ऐसे न्यायालय में प्रत्यक्षतः या सार्थक विवाद रहा हो तो उसका विचारण करने में सक्षम था और ऐसे न्यायालय द्वारा अंतिम रूप से उस वाद या विवाद का विनिश्चय किया जा चुका है। अब यहाँ पे कुल मिला के कहने की बात यह है कि यदि किसी कोर्ट के द्वारा किसी मैटर पे उसका फाइंडिंग आ चुका है, जजमेंट आ चुका है, तो और यदि वह कोर्ट क्या है विचारण करने के लिए सक्षम था, तो उसी मैटर को किसी अन्य कोर्ट में या फिर उसी कोर्ट में पुनः उसको सुना नहीं जाएगा। कब कब तक? जब तक उसके पास, उन पक्षकारों के पास कोई अन्य साक्ष्य, ठीक है ना, या फिर कोई अन्य ऐसा तथ्य नहीं मिल गया है। यदि कोई अन्य साक्ष्य मिला है तो वो उसका विचारण किया जा सकता है, लेकिन यदि उन्हीं क्या बोलते हैं विवाद विषय पर और क्या करना हो, विचारण करना हो, तो वो ऐसा नहीं हो सकता है, किसी न्यायालय द्वारा नहीं किया जा सकता है। क्यों? क्योंकि उसका जजमेंट आ चुका, निर्णय आ चुका है। तो ये बात करते हैं आपका section 11। अब यहाँ पे स्पष्टीकरण दिया गया है section 11 में, तो सबसे पहले हम देख लेते हैं स्पष्टीकरण नंबर फर्स्ट। पूर्ववर्ती वाद से तात्पर्य जो प्रश्नगत वाद के पूर्व ही विनिश्चित किया जा चुका है, चाहे वह उससे पूर्व संस्थित किया गया हो या नहीं। अब यहाँ पे क्या है, उससे पूर्व संस्थित किया गया हो या नहीं, ठीक है, कि कोई वाद है जो पहले ही क्या किया गया है, विनिश्चित कर, कर दिया गया है, जो प्रश्नगत वाद अभी है, जो प्रश्न के लिए अभी वाद दायर किया गया है, तो उसको क्या किया गया है, पहले ही विनिश्चित किया जा चुका है, तो उसको पुनः सुना नहीं जाएगा, ठीक है ना। और स्पष्टीकरण दो क्या कहता है कि जिस न्यायालय में पूर्व में किसी वाद या विवाद का विनिश्चय हुआ है, उसके सक्षमता के बारे में अवधारित किया जाएगा और उस न्यायालय से अपील करने के अधिकार पर विचार किए बिना। अब यहाँ पर क्या है कि जो कोर्ट है पहले का, जिसने जजमेंट दिया था, उसकी सक्षमता के बारे में अवधारित किया जाएगा। अब यहाँ पे यह नहीं दिखाया जाएगा कि उस न्यायालय की अपील करने के अधिकार क्या थे और क्या नहीं, इस पर विचार किए बिना ही उसकी सक्षमता के बारे में अवधारित कर लिया जाएगा, ठीक है, जिसने उस विवाद या वाद को विनिश्चय किया है। उसके बाद स्पष्टीकरण नंबर थर्ड है कि ऊपर निर्देशित विषय का पूर्ववर्ती वाद में, यानी कि जो ऊपर निर्देशित किया गया विषय, ठीक है, उसका पूर्ववर्ती वाद में एक पक्षकार द्वारा अभिकथन और दूसरे द्वारा अभिव्यक्ति या अभिवक्षित रूप से प्रत्याख्यान या स्वीकार होना आवश्यक है।
अर्थात जो पहले वाद हैं, ठीक है ना, ऊपर निर्देशित विषय हैं, उसमें क्या किया जाना चाहिए, उस वाद में ए नाम, जैसे ए नाम का पक्षकार है और बी नाम का, तो इन दोनों में से किसी एक के द्वारा कोई तथ्य या कोई अभिकथन किया गया हो, ठीक है ना, और दूसरे के द्वारा उस तथ्य या कथन को स्वीकार किया गया हो या फिर मना किया गया हो, प्रत्याख्यान किया गया हो या स्वीकार किया गया होना आवश्यक है। ये बात करता है स्पष्टीकरण नंबर थर्ड। उसके बाद स्पष्टीकरण नंबर फोर्थ है। स्पष्टीकरण नंबर फोर्थ क्या बात करता है कि ऐसे किसी विषय के बारे में जो ऐसे पश्चातवर्ती बाद में प्रतिरक्षा या आक्रमण का आधार बनाया जा सकता था, लेकिन ऐसा नहीं किया गया, तो वहाँ पर यह समझा जाएगा कि उसका भी निपटारा पूर्व में किया जा चुका है। अर्थात अब यहाँ पे एक एग्जाम्पल के जरिए समझते हैं, ठीक है। अब जैसे ए नाम का कोर्ट है, ठीक है, और यहाँ पे बी नाम का कोर्ट। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जो ए नाम का कोर्ट है वहाँ पे किसी वाद का क्या किया गया है, विनिश्चित किया जा चुका है, उसका निपटारा किया जा चुका है। तो यहाँ पे क्या हुआ कि कुछ ऐसे फैक्ट थे, कुछ ऐसे तथ्य थे जिससे क्या किया जा सकता था, बाद में प्रतिरक्षा या आक्रमण का आधार बनाया जा सकता था, लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं किया गया। तो ऐसा समझा जाएगा कि उसका निपटारा भी पूर्व कोर्ट में क्या किया गया है, निश्चित किया जा चुका है, उसका भी निपटारा किया जा चुका है। उसके बाद स्पष्टीकरण नंबर फाइव, यदि वाद में किसी अंतोष का दावा किया गया है और डिक्री में अभिव्यक्त रूप से अंतोष के बारे में कुछ नहीं दिया गया, तो यह समझा जाएगा कि अंतोष के दावे को खारिज कर दिया गया है। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे ए नाम का कोर्ट है, ठीक है, यहाँ पे क्या किया, एक बात संस्थित किया गया और उसमें जो प्लेंट है, ठीक है ना, वाद पत्र दाखिल किया जाता है, तो वहाँ पे किस कुछ रेमेडी की मांग की गई थी, कुछ अंतोष की मांग की गई थी। तो वहाँ पे इन सब जजमेंट के बाद जो डिक्री पारित होती है उस डिक्री में रिलीफ से रिलेटेड, यानी कि जो रेमेडी है, उपचार के रेमेडी नहीं, रिलीफ अर्थात जो अंतोष है उससे रिलेटेड कोई भी प्रावधान नहीं किया गया डिक्री में, तो यह समझा जाएगा कि डिक्री जो रिलीफ है, ठीक है ना, अंतोष है, उसको खारिज कर दिया गया है, उसमें उसका निपटारा किया जा चुका है, ठीक है। उसके बाद स्पष्टीकरण नंबर सिक्स, जो पूर्व न्याय के सिद्धांत लोक अधिकार के बाद, यानी जो पीआईएल दाखिल किया जाता है ना, जो लोक अधिकार के लिए होता है, उस पर भी यह लागू होता है तथा यह सिद्धांत प्रतिनिधियों पर भी लागू होता है। उसके बाद है स्पष्टीकरण नंबर सेवन। स्पष्टीकरण नंबर सेवन क्या बात करता है कि पूर्व न्याय का सिद्धांत किसी डिक्री के निष्पादन के लिए जो कार्रवाई होती है उस पर भी लागू होता है, यानी कि जो जब डिक्री का निष्पादन किया जाता है उसके लिए जो कार्रवाई की जाती है ना, तो उस पर भी यह पूर्व न्याय का सिद्धांत लागू होता है। तो ये बात करता है आपका स्पष्टीकरण नंबर सेवन। स्पष्टीकरण नंबर एट देखते हैं तो यहाँ पे पूर्व न्याय का सिद्धांत सीमित अधिकारिता वाले न्यायालय द्वारा किसी विवादक के विषय पर भी निश्चित पर भी लागू होगा। अर्थात अभी इसको हम एग्जाम्पल के जरिए समझते ही ये अच्छे समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पे एग्जाम्पल है, जैसे कि यहाँ पे कोई पूर्ववर्ती वाद है, ठीक है, और ये पश्चातवर्ती वाद है। अब वाद किस लिए लाया गया था? किसी लैंड के डिस्प्यूट के लिए लाया गया था, किसी भूमि के विवाद से संबंधित कोई केस था। अब यहाँ पे क्या हुआ कि जब ये केस किया गया, ठीक है, तो उसकी लैंड की वैल्यू कितनी थी? पाँच लाख रुपए थी। अब जो पश्चातवर्ती जो वाद लाया गया है तब उस लैंड की वैल्यू कितनी हो गई? दस लाख। अब हो सकता है कि कुछ समय बाद यहाँ पे लाया गया हो वाद, ठीक है, दूसरे कोर्ट में, तो यहाँ पे जब जो निर्णय आया है दोनों का, तो इन सब पे भी लागू होता है रेस ज्युडिकाटा का सिद्धांत। क्यों? क्योंकि जब ये पूर्ववर्ती जब वाद लाया गया था तो उसकी वैल्यू कितनी थी? पाँच लाख रुपए थी। अब हो सकता है इसकी अधिकारिता कितनी रही हो, पाँच लाख तक रही हो, ठीक है ना। अब यहाँ पे तो इसने कर दिया। अब यहाँ पे यह नहीं बोला जा सकता कि उसकी वैल्यू तो दस लाख है और यहाँ पे इसकी अधिकारिता नहीं है, पिछले कोर्ट की अधिकारिता नहीं है दस लाख रुपए तक की, ठीक है। तो यहाँ पर यह नहीं बोला जा सकता कि इसकी अधिकारिता नहीं थी इस केस को सुनने की, यह सक्षम नहीं था इस केस का विचारण करने के लिए। अब यहाँ पर इस क्वेश्चन को यहाँ पे गलत माना जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे रेस ज्युडिकाटा का सिद्धांत लागू होगा, क्योंकि उस टाइम पे लैंड की वैल्यू कितनी थी? पाँच लाख रुपए थी, और इसकी अधिकारिता कितनी थी उस कोर्ट की? पाँच लाख रुपए तक, मान लीजिए पाँच छः जितनी भी रही हो, उस टाइम पे कितनी थी अधिकारिता थी, सीमित थी अधिकारिता। अब यहाँ पे क्या हुआ, दस लाख वैल्यू हो गई, फिर भी यहाँ पे ये रेस ज्युडिकाटा का सिद्धांत लागू होगा। उसके बाद देखते हैं जो रेस ज्युडिकाटा है वो उसके तीन मैक्सिम्स हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे क्या है कि नेमो डेप्टिलिस वैक्सेरी प्रो उनो एडम क्वासा। अब इसका मतलब क्या है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही विवाद विषय के लिए दो बार तंग नहीं किया जा सकता। अब कोई ऐसा मैटर है, ठीक है, डिस्प्यूटेड मैटर, जिस पर किसी एक व्यक्ति को एक बार कोर्ट में किया गया, बुलाया गया, उस पर निर्णय हो चुका है, तब बार बार उसी व्यक्ति को तंग नहीं किया जाएगा उसी विवाद विषय के लिए। ये क्या कहता है, maxim first nemo debit lis vexari pro uno eadem causa. अब दूसरा क्या है, इंटरेस्ट रिपब्लिका उट सिट फिनिश लिटियम, ठीक है। यहाँ पे क्या है कि यह राज्य का दायित्व है या फिर राज्य के हित में है कि जो वाद है उसको पूर्णतः क्या किया जाए, विनिश्चित किया जाए, उसका पूरा निपटारा किया जाए। तो ये क्या हुआ कि इंटरेस्ट रिपब्लिका उट सिट फिनिश लिटियम, यहाँ पे क्या, यहाँ पे लिटियम होगा, ठीक है, L I T U M litium. उसके बाद थर्ड है रेस ज्युडिकाटा प्रो वर्टिएट ऑपिचर, न्यायिक निर्णय को सही मानते हुए स्वीकार किया जाना चाहिए, यानी कि जो पहले निर्णय दिया जा चुका है उसको क्या करना चाहिए, न्यायिक निर्णय मानते हुए उसको स्वीकार किया जाना चाहिए।
तो ये है आपका section 11 जो पूर्व न्याय से संबंधित है। और उसके बाद है section 12। section 12 छोटा सा है, इसमें क्या है कि अतिरिक्त वाद का वर्जन बताया गया है। तो यहाँ पे क्या है, जब जहाँ वादी को किसी वाद हेतु के संबंध में अतिरिक्त वाद संसित करने से नियमों द्वारा रोका गया है, यानी कि कोई वाद है, वादी है, ठीक है ना, ए नाम का कोई वादी है, अब इसको किसी नियम या कानून के द्वारा क्या किया जा रहा है, तो कोई अन्य वाद दायर करने से रोका जा रहा है, तो या फिर प्रवारित किया, किया जा रहा है, यानी मना किया जा रहा है। वहाँ पर किसी ऐसे न्यायालय में जहाँ सीपीसी लागू है, ऐसे वाद हेतु के संबंध में वाद संस्थित करने का हकदार ए नहीं होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर किसी अन्य नियमों के द्वारा इसको रोका जा रहा है वाद संस्थित करने से। तो यहाँ पे इसी प्रकार के और भी उपबंध है जो नियमों द्वारा वाद संस्थित करने से रोकता है। जैसे कौन सा है, धारा 11 में रेस ज्युडिकाटा के आधार पर रोक लगाई गई है, आदेश 2 नियम 2 में है, आदेश 22 नियम 9, आदेश 9 नियम 9, आदेश 23 नियम 1 और CrPC के section 300 और अनुच्छेद 20 2 से संबंधित है ये, ठीक है। अब यहाँ पे जो CrPC section 300 है और अनुच्छेद का 20 और क्लॉज 2 में जो बताया गया है इन दोनों में, तो यहाँ पे क्या है कि लगभग सेम ही है इन दोनों का प्रोविजंस। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा, यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं कैसा लगा। Thank you so much for watching legalization.